नमस्कार, hello and welcome to NewsClick. आप सबको मैं स्वागत कर रहा हूं। आज मेरा साथ वरिष्ठ राजनेता यशवंत सिन्हा है। आप सब उनको पहचानते हैं। Atal Bihari Vajpayee की सरकार में हमारे देश के वित्त मंत्री थे, विदेश मंत्री थे, और आज वो भारतीय जनता पार्टी को आलोचना कर रहे, टिप्पणी कर रहे। बहुत साल यशवंत सिन्हा जी भारतीय जनता पार्टी में थे। और यशवंत जी, धन्यवाद आपका समय आपने न्यूज़क्लिक का दर्शक को दिया। मेरा पहला सवाल, आपको अस्पताल जाना पड़ा, आपका तिरासी साल हो गया, आपका तबीयत कैसा है इस वक्त?
आ, मेरी तबीयत में बहुत सुधार हुआ है और आ, इसके पहले कि मैं आगे वर्णन करूं अपने स्वास्थ्य के बारे में, आपने जो परिचय दिया उसके बारे में एक शब्द जोड़ना चाहूंगा कि अब मैं भारतीय जनता पार्टी में नहीं हूं। दो हज़ार अठारह में लगभग तीन साल पहले मैंने भारतीय जनता पार्टी छोड़ दिया था, क्योंकि आज की भारतीय जनता पार्टी और Atal Bihari Vajpayee के समय की भारतीय जनता पार्टी में आसमान जमीन का अंतर है। तो उस पर फिर से आएंगे, लेकिन तबीयत हमारी बीच में कुछ गड़बड़ा गई थी, मुझे अस्पताल जाना पड़ा, दो हफ्ते अस्पताल में रहा, इलाज वगैरह डॉक्टरों ने किया, अभी भी इलाज चल रहा है, लेकिन आ, मैं अब बहुत बेहतर महसूस कर रहा हूँ पहले की तुलना में, और इसीलिए आज बहुत दिनों के बाद मैं आपके साथ एक पहला इंटरव्यू कर रहा हूँ।
धन्यवाद, धन्यवाद यशवंत जी। आपको याद, आपको सब मालूम है क्या हो रहा है देश में। आज जिस तरह से किसान का आंदोलन चल रहा है, राष्ट्रीय राजधानी के बाहर टिगरी बॉर्डर, सिंघू बॉर्डर में लाखों किसानों, PUNJAB, HARYANA, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, भारतवर्ष के अलग अलग जगह से एक महीना से ज्यादा हो गया। सर्दी का मौसम में वो बोल रहे हैं, आप जब तक ये तीन कानून रद्द नहीं करेंगे, वापस नहीं लेंगे, हमारे साथ बातचीत करने के लिए कोई फायदा नहीं। बात कर रहे हैं लोग।
सरकार कभी कभी इनको धमकी देते हैं, कभी कभी इनके लिए बात करने के लिए तैयार है, कभी कभी इनको खालिस्तानी कहते हैं, चरम वामपंथी कहते हैं और वो बोलते हैं नहीं हम सारे कानून का सुधार करने के लिए तैयार है। तो आपका क्या विश्लेषण है ये जो किसान के आंदोलन, जो लाखों लोग आज जिस वक्त हम लोग बात कर रहे हैं सड़क पे है, ये साढ़े छह साल मोदी, नरेंद्र मोदी जी का जो सरकार चल रहा है, एक तरह से एक निर्णायक जगह में हम पहुंच गए। Will this be the defining, is this a defining phase?
देखिए, ऐसा it is a defining moment for uh, the Modi government, there is no doubt about it. But मैं एक बात और स्पष्ट करना चाहता हूँ। <clears throat> अक्सर आप देखेंगे कि राजनीति में जब चर्चा होती है, खास करके जब वाद विवाद होता है, तो मैं आपके बारे में, आप मेरे प्रतिद्वंदी हैं, तो मैं आपके बारे में कहूंगा आपने ऐसे कहा था, आपने तो ये मान लिया था, आज हम मुकर रहे हैं राजनीति के चलते। मुझे आश्चर्य होता है इस आर्गुमेंट पर, क्योंकि राजनीतिक दल तो राजनीतिक का चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, उनको जब मौका मिलेगा तो राजनीति करेंगे। एक बात। दूसरी बात जो है वो ये है कि आज की सरकार जो है या भारतीय जनता पार्टी, उसका जब भी उस पर लोग फैसला करने के लिए बैठेंगे तो उसने जो वादे किए उन वादों को ध्यान में रख के कि उन वादों पर ये कैसे अपने को उतार रहे हैं, उसको ध्यान में रखकर वो फैसला करेंगे। ये वो नहीं सोचेंगे कि कांग्रेस पार्टी ने क्या कहा, कम्युनिस्ट पार्टी ने क्या किया और किसने क्या कहा। आपने खुद अपने बारे में जो कहा, अपने वादों के बारे में जो कहा, उसी के अनुसार आपका जजमेंट होगा। तो मोदी सरकार ने क्या कहा या मोदी भारतीय जनता पार्टी ने क्या कहा था, हम स्वामीनाथन आयोग लागू करेंगे, ठीक है। स्वामीनाथन आयोग लागू करने के बारे में एक छलावा भी, एक जुमला भी हुआ। उस समय मरहूम Arun Jaitley जी वित्त मंत्री थे, उन्होंने एक बजट में कहा कि हम लागू कर रहे हैं स्वामीनाथन, लागू नहीं किया, जैसे कि का ही सवाल है। तो MSP में कॉस्ट प्लस फिफ्टी परसेंट का जो फार्मूला है स्वामीनाथन कमीशन के रिपोर्ट में, उसको तो लागू नहीं किया। कॉस्ट प्लस का जो फार्मूला था वही चेंज कर दिया और कहा कि लागू किया। तो किसान तो इतनी बात समझता है ना, तो इसीलिए किसानों के बीच में, मैं तो महाराष्ट्र में किसानों के बीच में गया, मैं मध्य प्रदेश में किसानों के बीच में गया जब मैं ठीक ठाक था कुछ साल पहले, और मैंने पाया कि जो भी व्यवस्था है उसमें किसान को उसकी उपज का सही मूल्य नहीं मिल रहा है। जैसे एक उदाहरण मैं बताऊं आपको, मक्का का किसान है, वो गया MANDI में, या सोयाबीन का किसान है, वो गया MANDI में अपने उपज को बेचने के लिए। अब वहां पर पहले तो ये होगा कि अगर उसमें एक MSP लागू भी है तो लोग उस MSP पर खरीदने को तैयार नहीं होंगे जो वहां पर ट्रेडर्स हैं। सरकार खरीदती नहीं है। सरकार जो खरीदती है वो जो प्रोडक्शन है उसका एक अंश। अगर किसी किसान ने दस क्विंटल मक्का पैदा किया तो MSP पर सरकारी एजेंसी कहेगी हम तुमसे दो क्विंटल खरीदेंगे, आठ क्विंटल तुम जाकर MANDI में किसी ट्रेडर को बेच दो, और ट्रेडर उसको MSP नहीं देगा, बहुत कम दाम पर वो खरीदेगा। तो एग्रीकल्चर को नुकसान होता जा रहा है। दूसरा, आप जानते हैं कि हमारे देश में एक इंडस्ट्रियल इकोनॉमी है, एक एग्रीकल्चरल इकोनॉमी है। इन दोनों के बीच में जिसको कहते हैं टर्म्स ऑफ ट्रेड, वो एक सिद्धांत लागू होता है। और आप देखेंगे कि over a period of time जो टर्म्स ऑफ ट्रेड है एग्रीकल्चरल इकोनॉमी का और इंडस्ट्रियल इकोनॉमी का, वो ज्यादा इंडस्ट्रियल इकोनॉमी के पक्ष में होता जा रहा है। अगर किसान एक क्विंटल कोई भी अनाज बेचता था, उससे जो उसको धन प्राप्त होता था, उससे वो मान लीजिए कि लोहा, सीमेंट ये खरीदना चाहता था, तो आज उसी को प्राप्त करने के लिए मैं एक ऐसी इमेजिनरी बात आपसे कह रहा हूं कि उसको आज दो क्विंटल या तीन क्विंटल उसी को बेचना पड़ेगा। तो टर्म्स ऑफ ट्रेड जो है वो लगातार किसान के खिलाफ होता जा रहा है और सरकारी वादे जो है उस पर सरकार खरा नहीं उतर रही है, जिसके चलते किसान जो है वो तकलीफ में है और आंदोलन के लिए मजबूर है।
यशवंत सिन्हा जी, सरकार कह रहे हैं हम ये जो MSP है, जो न्यूनतम साझा मूल्य है, हम देने के लिए तैयार है, हम लिखित रूप में देंगे। आपके कृषि मंत्री Narendra Singh Tomar जी बार बार कह रहे हैं कि सारे कानून में आप जो संशोधन चाह रहे हैं हम तैयार है। APMC, बाहर के MANDI, फिर भी जो आंदोलन कर रहे हैं वो कह रहे हैं कि आप पहले कानून रद्द कीजिए, कानून वापस लीजिए और यह कानून वापस लेने के लिए तैयार कीजिए, उसके बाद हम बात करेंगे। तो एक तरह से सरकार और जिन लोग आंदोलन कर रहे हैं, एक नहीं लगभग चालीस संस्थाएं हैं, कहीं तो कोई समझौता का कोई संभावना मैं नहीं, नहीं देख रहा हूं। जहां पे
नहीं, देखिए परंजय जी, मैं एक बात आपसे कहना चाहता हूं। हमारा जो पार्लियामेंट्री सिस्टम है ना, मैं उस तरफ आपका ध्यान आकर्षित करना चाहता हूं। मुझे घोर आश्चर्य हुआ जब मुझे पता चला किसी न्यूज रिपोर्ट से कि पहले पांच वर्षों में MODI जी की सरकार ने स्टैंडिंग कमेटी जो है पार्लियामेंट की, उसमें केवल पच्चीस प्रतिशत ही कानून जो दोनों सदनों में पेश हुए उसको भेजा डिटेल्ड एग्जामिनेशन के लिए एंड रिपोर्ट के लिए। और पिछले एक साल में एक भी कानून जो संसद के दोनों सदनों में पेश हुआ, एक भी कानून स्टैंडिंग कमेटी को नहीं गया है। ये इतनी पार्लियामेंट्री सिस्टम के दृष्टिकोण से इतनी गंभीर बात है कि पार्लियामेंट में ये मुद्दा क्यों नहीं उठता, मुझे आश्चर्य है। क्योंकि आप पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमिटीज को दरकिनार नहीं कर सकते हैं। और मैं अपने समय की बात आपको बताता हूं, जब मैं एक फाइनेंस कमेटी का अध्यक्ष हुआ करता था, उस समय अनेक हर कानून आता था हमारे पास, हम बेदम थे कानूनों के एग्जामिन करते करते। अब कोई कानून नहीं जाता है, तो पार्लियामेंट्री सिस्टम का घोर उल्लंघन। अभी ये तीनों जो फार्म लॉज आए, एक मिनट, तीनों जो फार्म लॉज आए, ये पहले ऑर्डिनेंस आए और फिर जबरदस्ती उनको लोकसभा राज्यसभा से पास कराया गया। राज्यसभा के दृश्य आपको याद होंगे, सारा ऑपोजिशन के बावजूद रेल रोड किया गया, जबरदस्ती पास कराया गया। इनको क्यों नहीं भेजा है स्टैंडिंग कमेटी को? इतने महत्वपूर्ण कानून थे तो वहां भेजना चाहिए था ना। आपने कहा कि आज कह रहे हैं कि हम क्लॉज बाय क्लॉज डिस्कशन करने को तैयार हैं, तो क्लॉज बाय क्लॉज डिस्कशन अगर वहां करने के लिए भेजा होता तो स्टैंडिंग कमेटी क्या करती? वो फार्मर ऑर्गेनाइजेशंस को बुलाती, ये चालीस ऑर्गेनाइजेशन जो आज आंदोलनरत है उनको बुलाती, उनसे विचार विमर्श करती, अपना अपने सिफारिश करते समय उनके जो रिकमेंडेशंस थे उनको ध्यान में रखती और एक अच्छा कानून पार्लियामेंट से पास होता।
एक मिनट,
लेकिन अगर आप ये समझ लें, एक मिनट, आप ये समझ लें परंजय जी कि मैं ही सर्वज्ञानी हूं, मैं ही सर्वश्रेष्ठ हूं, मैं सब कुछ जानता हूं, मेरे अलावा कोई दुनिया में कुछ नहीं जानता है, तो फिर ये सिचुएशन आएगा।
आप जो कह रहे हैं मैं बिल्कुल आपके साथ सहमत हूं। जिस तरह से कोरोना महामारी के एकदम शीर्ष में पहुंच गए थे, जून महीना में आपने अध्यादेश लाया, फिर जिस तरह से आपने अभी अभी बताया लोकसभा राज्यसभा में ये कानून आपने पास कर दिया। अब सामने रास्ता क्या है? आप सरकार जो कह रहे हैं ये कुछ किसानों हैं जो PUNJAB के, जो इस राज्य के किसान आंदोलन कर रहे हैं, और जो आंदोलन कर रहे हैं, जिन लोग जो संस्था आंदोलन कर रहे हैं, नहीं, ये पूरा देशव्यापी एक आंदोलन है, क्योंकि देश के आधा के आसपास लोग किसान हैं, इनके ऊपर असर पड़ेगा। तो मतलब एक जगह पहुंच गया कि कहीं हम आगे बढ़ने का रास्ता हम नहीं देख रहे। तो इन लोग आंदोलन जारी रखेंगे, राजमार्ग बंद रहेगा और सरकार भी कहेंगे हम बात करेंगे, मगर ये भी कह रहे हैं यह कानून तुम्हारा हित में है, आपका हित में है, मगर इन लोग कह रहे हैं नहीं मेरा हित, हाँ हम लोग का हित में नहीं है, आप कानून रद्द कीजिए। एक स्टेलमेट में हम लोग आज पहुंच गए।
देखिए, सुप्रीम कोर्ट में जब मामला गया तो सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा कि ये जो रास्ता सरकार अपना रही है बातचीत का, इससे कोई समाधान निकलने वाला नहीं है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने कहा बिहार में।
बिल्कुल।
अब सरकार के लिए सामने क्या रास्ता है? सरकार के सामने एक बहुत साधारण रास्ता है। अगर सरकार गरूर पर नहीं कायम है, जिद पर नहीं कायम है, सरकार को कहना चाहिए किसानों को कि हाँ भाई, हम इन कानूनों को वापस लेते हैं, हम इन कानूनों को दोबारा पेश करके आपके सुझाव के अनुसार इसको स्टैंडिंग कमेटी को भेजेंगे, स्टैंडिंग कमेटी सिफारिश करेगी, उसके बाद दोबारा इस कानून को पास कराएंगे जिसमें आपको एतराज नहीं होगा। ये कर ले अगर सरकार, तो सरकार की क्या प्रतिष्ठा मिट्टी में मिल जाएगी? क्या सरकार की प्रतिष्ठा बढ़ेगी नहीं कि उन्होंने बड़प्पन दिखाया, किसानों की बात सुनी और कानून को वापस लिया? ऐसा क्यों नहीं कर सकते?
यशवंत जी, आप क्या लग रहे सचमुच होगा? आज MODI जी का सरकार मानेंगे? आप जैसे सलाह दे रहे कि कानून वापस ले लो, हम दोबारा पेश करेंगे, एक विशेष अधिवेशन होगा पार्लियामेंट का या स्टैंडिंग कमेटी में ले जाएंगे, बातचीत करेंगे, क्या आपका लग रहा है सरकार मानेंगे? आ, आप जैसे लोग जैसे सलाह दे रहे हैं, सरकार हमें हमें तो नहीं लग रहा है सरकार मानने के लिए तैयार है।
अगर वाजपेयी जी की सरकार आज होती और ये गलती उस सरकार में हुई होती <coughs> तो वो यही रास्ता अपनाते। और मैं अनेक उदाहरण जानता हूं जहां पर उन्होंने विपक्ष की बात को बहुत महत्व दिया और हम लोगों को आदेश दिया कि विपक्ष की बात को सुन के आगे का रास्ता तय करो। लेकिन अगर जैसा मैंने कहा कि आप घमंड में हैं, आपका एक गरूर है, आप जिद पर अड़े हैं, तो फिर कोई समाधान नहीं है। फिर किसान जो है, भयंकर सर्दी है आज के दिन, जिस तरह का कपड़ा आपने हमने पहन रखा है वो क्या दिखाता है कि बहुत भयंकर सर्दी है। भयंकर सर्दी में किसान खुले में अगर बैठा हुआ है तो इससे बढ़कर सख्त अफसोस की बात हमारे देश के लिए क्या हो सकती है। वो हमारा अन्नदाता है। पचास परसेंट से ज्यादा आबादी किसानी और ग्रामीण क्षेत्र में रहती है, उसके बावजूद हमें अपने जिद पर अड़े हैं। कौन हैं आप?
ठीक है,
आज आप अपने को समझते हैं कि हम सत्ता के शीर्ष पर हैं, कल आप नहीं होंगे, कोई पूछेगा नहीं आपको।
हमारे नेता थे चंद्रशेखर जी, वो ये कहा करते थे कि अगर तुमने ये समझ लिया कि सत्ता तुम्हारी मुट्ठी में कैद है, तो सत्ता तो पानी की तरह है, मुट्ठी खोलोगे देखोगे सत्ता हाथ से निकल गई। तो किस बात का घमंड, किस बात का गुरूर? आप बात सुनिए सिर्फ किसानों की।
यशवंत सिन्हा जी, ये जो आंदोलन चल रहा है, बहुत लोग समझते हैं इसका एक अभिनवत्ता है, एक नया एक आ, एक एक यूनिकनेस हम देख रहे हैं। क्या है कि हमारे जो आंदोलन कर रहे हैं कि हमारे देश के सबसे बड़े जो सबसे अमीर जो व्यक्ति है, मुकेश अंबानी जी, गौतम अडानी जी, इनके नेतृत्व में बड़े बड़े कॉर्पोरेट कॉन्ग्लोमरेट्स है। किसान आंदोलन जो आंदोलन कर रहे हैं, इनके एक हिस्से कह रहे हैं कि इनको बॉयकॉट करो, और एक तरह से ये क्या पहले भी हम देखे हैं कि हमारे देश के सबसे बड़े उद्योगपति जो है, सबसे बड़े पूंजीपति जो है, एक तरह से आंदोलन के एक हिस्से उनके खिलाफ भी है वो। ये जो कॉर्पोरेटाइजेशन ऑफ जो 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 नया कानून आ, सरकार ला, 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 लाया है, बोले कि इनको फायदा मिलेगा, हमें फायदा नहीं मिलेगा। इसके इस विषय के ऊपर आप तो हमारे देश के वित्त मंत्री थे, आपका क्या लग रहा है? Is this something new about the agitation? Is this something unique about the agitation?
देखिए, मैं ऐसा कहूंगा कि जनता एक बात बहुत आसानी से और जल्दी समझ लेती है, और वो है सरकार की नीयत को। सरकार की नीयत के ऊपर जिस दिन जनता को शक हो जाएगा ना, तो अगर जनता द्वारा लोकहित में भी उठाया हुआ कदम है तो लोगों को सहसा उसके ऊपर विश्वास नहीं होगा। इस सरकार की नीयत के ऊपर आज के दिन लोगों को शक हो गया है। दूसरी बात कि सरकार के कई ऐसे कार्यकलाप हैं जिससे कि ये जाहिर होता है कि सरकार चंद कॉरपोरेट घरानों के लिए काम कर रही है, आम जनता के लिए काम नहीं कर रही। और इसीलिए अगर आप समझते हैं कि आप देश के लोगों की भलाई के लिए, मजदूरों की भलाई के लिए, किसानों की भलाई के लिए, नौजवानों की भलाई के लिए कुछ कदम उठा भी रहे हैं, तो उस पर लोगों का विश्वास नहीं जमता है। और जिस तरह कुछ कॉरपोरेट्स ने तरक्की की है पिछले पांच छह वर्षों में, उससे ये शक और गहरा होता है कि नहीं, सरकार कुछ कॉरपोरेट घरानों के लिए ही काम कर रही है, आम जन के लिए काम नहीं कर रही है। पहले की बात आपने पूछी, कभी आपको याद होगा कि भाषणों में नेता लोग बोलते थे टाटा बिरला, क्योंकि उस समय टाटा बिरला का नाम बहुत था। तो अगर बेहिसाब कोई संपत्ति इकट्ठा करे, बेहिसाब तरक्की करे, तो लोगों का ध्यान उस तरफ जाएगा, लोग शक की निगाह से उस तरक्की को देखेंगे।
यशवंत सिन्हा जी, ये किसान आंदोलन से हम एक और विषय के ऊपर आपसे बात करना चाहते हैं, ये भारतवर्ष का राजनीति के ऊपर। बिहार में जो अभी विधानसभा चुनाव हुई है, इसका नतीजा अब सबके सामने है। बहुत लोग समझते हैं कि महागठबंधन एक जगह पहुंच के बहुत नजदीक पहुंच गए थे, मगर हार गया है। बहुत सारे कारण लोगों ने बताया। नीतीश कुमार जी जो अभी मुख्यमंत्री है वो कमजोर हो गए, मगर भारतीय जनता पार्टी का ताकत बढ़ गया बिहार में। तो बिहार का राजनीति, बिहार का विधानसभा जो चुनाव का नतीजा आप किस तरह से, किस नजरिए से देखते हैं? इसके बाद मैं बंगाल के बारे में भी थोड़ा बहुत आपसे बात करना चाहता हूँ।
धन्यवाद। मैं बिहार की ही नहीं, एक नेशनल कॉन्टेक्स्ट बात आपसे कहना चाहता हूँ। मैंने भी बहुत चुनाव देखे हैं दोनों तरफ से। एक एडमिनिस्ट्रेटर के नाते मैंने चुनाव कराया है और एक पॉलिटिशियन के नाते मैंने चुनाव में भाग भी लिया है। बहुत चुनाव लड़े। आज के चुनाव में और पहले के चुनाव में एक बड़ा भारी अंतर आ गया है परंजय जी, और वो ये है कि पहले हम मनी पावर, मसल पावर की बात करते थे। आज के दिन मनी पावर के ऊपर इलेक्शन कमीशन का कोई कंट्रोल नहीं है और भयंकर मनी पावर का दुरुपयोग हो रहा है आज के चुनाव में, चाहे वो नगर पालिकाओं का चुनाव हो, नगर निगम का चुनाव हो, विधानसभाओं का चुनाव हो या देश का चुनाव हो, भयंकर। और ये जो एक नई चीज आ गई, किसी कुटिल बुद्धि की ये उपज है, इलेक्टोरल बॉन्ड्स, बिल्कुल ओपेक, कुछ पता नहीं चलता है किसने पैसा दिया, किसको, किसके पास गया, ज्यादातर भारतीय जनता पार्टी के पास गया। तो पैसा और टेक्नोलॉजी, इन दोनों का जो महत्व बढ़ गया है चुनाव में आज के दिन, उसने चुनाव के परिदृश्य को पूरी तरह से बदल दिया है। और जिसके पास अकूत धन है और जिसके पास टेक्नोलॉजी के ऊपर कमांड हो गया आज के दिन, जो छोटी पार्टियों के बस की बात नहीं है, वो लोग आज चुनाव जीतेंगे, ये एक it's a given. उनको आप हरा नहीं सकते हैं, आप पैसे से मुकाबला नहीं कर सकते हैं, टेक्नोलॉजी से मुकाबला नहीं कर सकते हैं। और भी और कुरीतियां हैं चुनाव के कॉन्डक्ट में। तो इस प्रकार जो है ये अब आज का जो चुनाव है ना परंजय जी, वो जनमत का परिचायक नहीं है। It does not reflect popular opinion, it merely reflects electoral management, जिसमें टेक्नोलॉजी और पैसे का बहुत बड़ा योगदान है। बिहार का चुनाव आप जैसा कह रहे थे, कितना था दोनों कैंप्स के बीच में जो वोट का अंतर था, बारह हजार।
तीन साढ़े तीन करोड़ लोग वोटर्स हैं, उसमें बारह हजार का फर्क कोई फर्क है? लेकिन बारह हजार वोट के चलते पंद्रह सीट का फर्क पड़ गया विधानसभा में और ये लोग सरकार बना ले गए। That is where technology is important, your strike rate is important.
Yashwant Sinha जी,
इस पर हाँ
आप जैसे कह रहे हैं तो आने वाले जो विधानसभा चुनाव होने वाले चार बड़े राज्यों में, पांच में हो रहे, केरला, तमिलनाडु, पुडुचेरी, पुडुचेरी, असम, बंगाल। मगर बंगाल में जो होने वाले, यही कहानी क्या आप देख रहे हैं कि आपके पास पैसा का बल है, रुपया का बल है, आपके पास बहुत है, और आप तकनीकी भी आप जानते हैं, तकनीक आप किस तरह से चुनाव का प्रबंधन कर रहे हैं ये भी आपको मालूम है। तो तो तो, तो बार बार जो सत्ते में है भारतीय जनता पार्टी, वो उसको हराने का कोई रास्ता नहीं है, क्योंकि उनके पास पैसा है, उनके पास किस तरह से चुनाव प्रबंधन होगा उनके उनके हाथ में है।
हाँ बिल्कुल आप सही,
तो तो आप भविष्य एकदम देख रहे हैं कि ऐसा है कि ये यही यही एक एक राजनीतिक दल बार बार चुनाव जीत के वापस आए, जीतेंगे, बंगाल में वापस नहीं जीतेंगे।
मैं उतना निराश नहीं हूं, इसलिए निराश नहीं हूं कि कभी न कभी जनता खड़ी होती है और जनता बोलती है, और हम जानते हैं कि इसके बड़े सारे उदाहरण हैं हमारे खुद के इलेक्टोरल इतिहास में, और बड़ी बड़ी ताकतों को जनता ने हरा दिया है। तो इसलिए ये सोच लेना कि ये इनको हराना संभव नहीं होगा, ऐसा सही नहीं होगा। मैं पूरा विश्वास रखता हूं कि बंगाल के चुनाव में ममता जी इनका मुकाबला करेंगी, अच्छी तरह से मुकाबला करेंगी। मैंने एक ट्वीट अभी हाल में किया था जिसमें हमने कहा था कि जिस तरह वो तृणमूल के नेताओं को तोड़कर अपनी तरफ मिला रहे हैं, तो उनका सर्जिकल स्ट्राइक हो रहा है प्री इलेक्शन, और पोस्ट इलेक्शन सर्जिकल स्ट्राइक भी होगा। एक कहावत है ना BJP के बारे में, वो कहते हैं कि हम जहां चुनाव जीतते हैं वहां सरकार बनाते हैं, जहां चुनाव नहीं जीतते हैं वहां जरूर सरकार बनाते हैं, क्योंकि तोड़ लेते हैं लोगों को पैसे के बल पर जैसे भी हो। तो इसीलिए ममता जी को बंगाल में इस बात का प्रयास करना पड़ेगा कि उनकी जो जीत है वो एक कॉम्प्रिहेंसिव जीत हो, इस प्रकार की जीत हो कि सारा तोड़ फोड़ करने के बाद भी BJP उनको सरकार बनाने से रोक नहीं पाए।
यशवंत सिन्हा जी, अभी बंगाल में आप कह रहे हैं तृणमूल कांग्रेस के खिलाफ वाम दल भी है, कांग्रेस भी है, तो एक तरह से जो भारतीय जनता पार्टी को समर्थन नहीं कर रहे उनका वोट भी एक तरह से बांट जाएगा अलग अलग तीन पार्टी में। ठीक है, वाम दल और कांग्रेस एक साथ है, मगर दो भाग हो जाएगा, तो इसका फायदा तो भारतीय जनता पार्टी को ही मिलेगा। अभी भी वैसे चुनाव अभी भी समय है, अप्रैल मई में चुनाव होने वाले हैं, मगर ये कहानी होना इस तरह से अगर वोट फ्रेगमेंटेशन हो जाता है, भाग हो जाता है, तो इसका फायदा भारतीय जनता पार्टी को मिलेगा।
नहीं, on on the contrary Farhan ji, on the contrary एक बहुत अच्छा डेवलपमेंट है कि कांग्रेस और लेफ्ट पार्टीज एक साथ आके बंगाल का चुनाव लड़ेंगे, क्योंकि ममता जी सत्ता में है, एक एंटी तृणमूल वोट बैंक है ना, बराबर होता है, तो BJP और ये जो गठबंधन है कांग्रेस और लेफ्ट पार्टीज का, ये दोनों का क्लेम होगा on the anti Trinamool vote bank.
जी।
अगर ये दोनों इकट्ठे नहीं होते तो दोनों में से किसी को भी जनता गंभीरता से नहीं लेती, जैसा पिछले चुनाव में हुआ, लोकसभा के चुनाव में, और भारतीय जनता पार्टी को उसका फायदा मिल गया। कांग्रेस और लेफ्ट पार्टीज के साथ आने से आ, भाजपा को फायदा होगा, ये आकलन सही नहीं है। इसलिए सही नहीं है कि जो एंटी तृणमूल वोट है बंगाल में, वो वोट अगर ये दोनों साथ नहीं होते तो कहाँ जाता। लोकसभा का उदाहरण मैंने दिया कि लोकसभा में चूंकि ये दोनों अलग अलग लड़े, लेफ्ट और कांग्रेस, और दोनों को वहां की जनता ने गंभीरता से नहीं लिया, तो सारा का सारा एंटी तृणमूल वोट जो था वो चला गया लगभग BJP के खाते में। अब उनको एक दूसरा मौका है, क्योंकि एक अलायंस यहाँ पर है लेफ्ट और कांग्रेस का और एक BJP है, तो इन दोनों के बीच में एंटी तृणमूल वोट का बंटवारा होगा, तो तृणमूल को फायदा होगा इसमें, नुकसान नहीं होगा।
आप अभी आ, सामने क्या देख रहे हैं भारतवर्ष का, ये जो हमारे राजनीति किस तरह से आप देख रहे हैं? आ, अभी मई महीना में दो साल पूरा हो जाएगा, आपका पूरा सात साल हो जाएगा मोदी सरकार। अभी तक ये किसान, हम वही वापस आ रहे हैं जहां से हम लोग शुरू किया, ये किसान आंदोलन जारी है। जिस तरह से ये सी ए ए एन आर सी के खिलाफ जो आंदोलन किया, वो आंदोलन तो खत्म हो गया आज, समझ लीजिए, मगर ये किसान आंदोलन जैसे हम लोग बात किया पहले ही, शायद इतना जल्दी खत्म नहीं होगा। तो आपका क्या लग रहा है आने वाले दिनों में? हम देख रहे हैं अर्थव्यवस्था का क्या स्थिति है, तो आप कैसे देख रहे हैं आने वाले साल दो हज़ार इक्कीस दो हज़ार बाईस कैसे चलेगा हमारे देश के लिए?
देखिए, पहले तो मैं ये कहना चाहूंगा आपसे कि एन आर सी आंदोलन था वो खत्म नहीं हुआ है, सरकार ही पीछे हट गई है और गंभीर नहीं है लागू होने में। नंबर दो, किसान आंदोलन इस सरकार के, और ये बहुत ही एक गंभीर चुनौती है इस सरकार की साख के ऊपर, इस सरकार की जो एक अथॉरिटी है उसके ऊपर किसान आंदोलन का बहुत बड़ा असर पड़ेगा। और तीसरी बात कि ठीक है, इन्होंने चुनाव जीत लिया दोबारा, दो साल भी पूरे होने को हो गए, और इन्होंने यहाँ पर कोविड का प्रकोप हो गया, सरकार ने कैसे टैकल किया ये सब के विस्तार में नहीं जाऊंगा, लेकिन आज के दिन जनता के बीच में एक बड़ा सवाल जो है वो सरकार की नीयत को लेकर सवाल है। सरकार की नीयत के ऊपर लोगों को विश्वास नहीं। कुछ देर पहले हम लोग बात कर रहे थे कॉर्पोरेट घरानों का, अब जनता को ये लगने लगा कि सरकार उन्हीं कॉर्पोरेट घरानों को फायदा पहुंचाने के लिए काम करती है, बाकी जनता के फायदे के लिए काम नहीं करना चाहती है। ये जो किसानों का विरोध हो रहा है उसके पीछे क्या है? उसके पीछे मुख्य रूप से ये है कि एक एग्रीकल्चर का भी कॉर्पोरेटाइजेशन कर देंगे और किसान अपने ही खेत में मजदूर बन जाए, जो कि सही होगा। तो इसलिए जब आपकी नीयत के ऊपर सवाल उठने लगे, गिने चुने दिन ही बचे हैं। सरकार में बने रहना एक बात है, सरकार चला लेना गुड गवर्नेंस बिल्कुल दूसरी बात।
तो धन्यवाद यशवंत सिन्हा जी, आपने आपका कीमती समय न्यूज़क्लिक का दर्शक को दिया। हम सब चाहते हैं कि आपका तबीयत ठीक रहे, बेहतर हो जाए और आने वाले समय में आपके पास दोबारा हम आएंगे। धन्यवाद, नमस्कार। आप सब देखते रहिए न्यूज़क्लिक।